हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो स्पीडी का मॉडल सेट पढ़ रहे हैं उसका अगला पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर। दयानंद सरस्वती का नाम क्या था, यानी कि मूल नाम, तो ये था मूल शंकर। इनका जन्म हुआ था 1824 में, कहाँ पे? तो गुजरात में। इनका जन्म हुआ था 1824 में गुजरात में। और इन्होंने आर्य समाज की स्थापना 1875 में मुंबई में किया था। वेलेंटाइन सिरोल ने आर्य समाज को भारतीय अशांति का जन्मदाता कहा था। भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को महार कुल में महू मध्य प्रदेश में हुआ था। भीमराव अंबेडकर के जन्म कब हुआ? 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू गांव में। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति को बेंजामिन डिजरैली ने राष्ट्रीय विद्रोह कहा था। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। गौतम बुद्ध ने गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के पहले बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए महाकश्यप को नामित किया था। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के पहले बौद्ध संघ के नेतृत्व करने के लिए किसे नामित किया था? तो महाकश्यप को। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुई थी। सोलह महाजनपदों की सूची किसमें मिलती है? तो अंगुत्तर निकाय में। सोलह महाजनपद की उल्लेख बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय में किया गया है, वही जैन धर्म के कहेगा तो भगवती सूत्र में किया गया है। गंधार कला शैली, गंधार कला शैली तथा मथुरा कला शैली ये कनिष्क काल में विकसित हुई थी। गंधार और मथुरा कला शैली किसके काल में विकसित हुई थी? कनिष्क के। कनिष्क ये कुषाण वंश के सबसे प्रतापी शासक थे। इनकी राजधानी कहेगा तो पहला राजधानी हो जाएगा पुरुषपुर और दूसरा राजधानी कहेगा तो मथुरा हो जाएगा। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन बनी? B S Ramadevi. राज्यसभा की प्रथम महिला उपाध्यक्ष कहेगा तो वायलेट अल्वा उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में बनी थी। राज्यसभा की प्रथम महासचिव बी एस रामादेवी थी और वही राज्यसभा के प्रथम महिला उपाध्यक्ष वायलेट अल्वा उन्नीस सौ बासठ में बनी थी। दूरदर्शन द्वारा प्रायोजित पहला धारावाहिक जो था ये था हम लोग। पिछड़े वर्गों का उत्थान सत्यशोधक समाज का मुख्य कार्य था। सत्यशोधक समाज की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर में किसने किया था? दयानंद सत्रह ज्योतिबा फूले किए थे। सत्यशोधक समाज की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर में ये किए थे ज्योतिबा फूले। आगे देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश गवर्नर कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कहेगा तो लॉर्ड पामरस्टन थे। हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को 25 करोड़ वर्ष लगता है। हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो 25 करोड़ वर्ष।
कॉपरनिकस ने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है। और कॉपरनिकस किस देश के वैज्ञानिक थे? तो पोलैंड के थे और इन्होंने सौरमंडल के खोज 1540 में किए थे। आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सौर रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन कितना होता है? तो इकहत्तर प्रतिशत। बाईस मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है और बाईस बाईस अप्रैल को कहेगा तो विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है। निम्नतम नगरीकृत राज्य हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। तेरहवीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी खान होता था। तेरहवीं शताब्दी में सेना के सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो खान होता था। दिल्ली का सुल्तान फिरोज शाह तुगलक भारत में नहरों की सबसे बड़ी जाल का निर्माण के लिए विख्यात था। यानी सर्वाधिक नहर के निर्माण किसने किया था? तो फिरोज शाह तुगलक। और ये पहली बार ब्राह्मण पे भी कर लगाए थे। नहर निर्माण कला की शुरुआत किसने किया था? तो गयासुद्दीन तुगलक किए थे और सर्वाधिक किए थे फिरोज शाह तुगलक। आगे देखेंगे, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष ये कौन क्या है? तो ये हो जाएगा बरगद। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला हो जाएगा लद्दाख अर्थात छोटा जिला कहेगा तो यह हो जाएगा थाडबल। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला लद्दाख हो जाएगा और छोटा जिला हो जाएगा थाडबल। पंजाब का टैगोर किसे कहते हैं? तो पूरन सिंह को। बंगाल का बाघ किसे कहा जाता है? आशुतोष मुखर्जी को। विद्रोही कवि किसे कहा जाता है? तो विद्रोही कवि कहते हैं काजी नजरुल इस्लाम को। विद्रोही कवि काजी नजरुल इस्लाम को कहा जाता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? तो चाणक्य को। और ये किसके गुरु थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के। और इनका प्रसिद्ध पुस्तक है अर्थशास्त्र। कुषाणों ने सर्वप्रथम भारत में सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के प्रचलित किए थे। सर्वाधिक कहेगा शुद्ध सिक्के मतलब कहेगा शुद्ध सिक्के चलाने वाले थे कुषाण शासक। और सर्वाधिक कहेगा सोने के सिक्के किसने चलवाए थे? तो ये चलाए थे गुप्त शासक। सोने के सिक्के पहली बार चलाए थे हिंद यूनानी। और सर्वाधिक शुद्ध कहेगा तो कुषाण और सर्वाधिक सोना के सिक्का गुप्त। मध्य एशिया से गुजरने वाला व्यापारिक मार्ग जो चीन को रोमन साम्राज्य से जोड़ता था सिल्क मार्ग कहलाता था। मध्य एशिया से गुजरने वाला व्यापारिक मार्ग जो चीन को रोमन से साम्राज्य से जोड़ता था ये क्या कहलाता था? सिल्क मार्ग। और इसका निर्माण कौन किए थे? तो कनिष्क। चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के बहुतायत रूप से प्रचलित किए थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के जो था बहुत अधिक मात्रा में चलाए थे। और ये इनका अन्य नाम कहेगा तो विक्रमादित्य था। भूमि देने की सामंती प्रथा हर्ष ने प्रारंभ की थी। और कहेगा कि भारत के अंतिम हिंदू शासक कौन थे? हर्ष, यानी कि हर्षवर्धन। इनके दरबारी कवि कौन थे? तो बाणभट्ट।
शुद्ध अरबी सिक्के जारी करने वाला पहला तुर्क सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश। और ये दिल्ली सल्तनत के वास्तविक संस्थापक थे। और केवल दिल्ली सल्तनत के संस्थापक कहता है तो कुतुबुद्दीन ऐबक होते हैं, वास्तविक लगा देगा तो इल्तुतमिश थे, क्योंकि इन्होंने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। राजत्व सिद्धांत की स्थापना करने वाला पहला राज्य रा, पहला शासक हो जाएगा बलबन। राजत्व सिद्धांत की स्थापना करने वाला पहला शासक हो जाएंगे बलबन। जो चालीसा दल की स्थापना किए थे तो ये किए थे इल्तुतमिश, इल्तुतमिश चालीसा दल, चालीसा दल की स्थापना किए थे इल्तुतमिश। और वही चालीसा दल को समाप्त किसने किया था तो बलबन किए थे। शाहजहां ने इलाही संवत के आधार पर हिजरी संवत चलाया था। कंडला बंदरगाह को क्या कहते हैं तो मुक्त व्यापार क्षेत्र, और ये ज्वारीय बंदरगाह है जो कि गुजरात में स्थित है। लवण कच्छ के एक प्राकृतिक वन को मैंग्रोव वन कहा जाता है। आगे देखेंगे बैक्टीरिया जलप्रपात का संबंध जो है ये जैम्बेजी नदी से है। विक्टोरिया जलप्रपात का संबंध जैम्बेजी नदी से है। हेलसिंकी ये फिनलैंड की राजधानी है। सबसे लवणीय सागर कहेगा तो मृत सागर है। नियाग्रा प्रपात कहाँ में स्थित है? तो नियाग्रा जो जलप्रपात है ये अमेरिका में स्थित है। सोमपैंस निकोबार द्वीप समूह के आदिवासी हैं। सोमपैंस निकोबार द्वीप समूह के आदिवासी हैं। भारत के एक अरबीय शिशु का नाम कहेगा तो आस्था हो जाएगा। भारत के एक अरबीय शिशु का नाम आस्था हो जाएगा। आगे देखेंगे पोर्ट ब्लेयर ये दक्षिणी अंडमान में स्थित है। अंडमान और निकोबार की राजधानी होता है पोर्ट ब्लेयर और ये स्थित है दक्षिणी अंडमान में। और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी कहेगा तो सैडल पीक हो जाएगा जो कि उत्तरी अंडमान में स्थित है। नंदा देवी चोटी ये कुमाऊं हिमालय का भाग है। नंदा देवी चोटी कुमाऊं हिमालय का भाग है। कुल्लू घाटी ये मध्य हिमालय तथा शिवालिक पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है और ये कहाँ है तो हिमाचल प्रदेश में। किसके बीच? तो धौलाधर और पीर पंजाल के बीच। और किसकी भाग है तो मध्य हिमालय तथा सीमा शिवालिक शिवालिक पर्वत श्रेणियों के ये भाग है। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी कहेगा तो ये हो जाएगा धूपगढ़ी। और ये किसका है तो सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगा जो कि सतपुड़ा पर्वत मध्य प्रदेश में स्थित है। नागार्जुन परियोजना आंध्र प्रदेश में है। कौन सी नदी पे? तो कृष्णा नदी पे। एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना आवश्यक है। अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था किस नाम से? तो रजनामा के नाम से। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा सिखवाद यानी कि सिखिज्म का परिवर्तन चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। चौदह सौ उनहत्तर में किसका जन्म हुआ था? तो ये हुआ था गुरु नानक का। कहाँ पे? तो ये हुआ था तलवंडी पाकिस्तान में। और इनका मृत्यु हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में। कहाँ पे? तो करतारपुर, करतारपुर हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में इनका मृत्यु पाकिस्तान में। गुरुमुखी लिपि की शुरुआत किसने की थी? तो गुरु अंगद। गुरुमुखी लिपि किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो गुरु अंगद द्वारा।
टीपू सुल्तान का ग्रीष्म महल कहाँ पे था? तो मैसूर में। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना शिशिर कुमार घोष ने की थी। बारदोली सत्याग्रह के दौरान प्रेसिडेंसी का गवर्नर लेस्ली विल्सन था। बारदोली सत्याग्रह के दौरान प्रेसिडेंसी का गवर्नर कौन था? तो लेस्ली विल्सन था। बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था और इसका नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और यहीं पे इनको सरदार की उपाधि दी गई थी वहाँ के महिलाओं द्वारा। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए किसे वे तक्षशिला भेजा था? तो अशोक को विदा किए थे। बिंदुसार के शासनकाल में डाइमेकस भारत आया था। बिंदुसार के कहेगा कि उपनाम क्या था? तो बिंदुसार के उपनाम हो जाएगा अमित्रघात। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? तो संसद को। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार संसद को है। केंद्र और राज्य का संबंध किस अनुसूची में है? तो सातवीं अनुसूची में। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, केंद्र एवं राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा कौन सी अनुसूची में दर्शाई गई है? तो सातवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध धर्म की स्वतंत्रता से है। ग्राम पंचायत का निर्वाचन कर, करना ये राज्य सरकार पर निर्भर करता है। ग्राम पंचायत का निर्वाचन करना ये राज्य सरकार पर निर्भर करता है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद 24 के तहत बच्चों के शोषण से संबंधित है। मौलिक अधिकार का उल्लेख अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक दिया गया है और ये लिया गया अमेरिका के संविधान से। आगे देखेंगे, अमीर खुसरो हिंदी और फारसी दोनों भाषाओं का विद्वान था। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय 712 ईस्वी में हुई थी। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुआ था? 712 में, यानी कि मोहम्मद बिन कासिम सिंध पे आक्रमण किया था 712 ईस्वी में। विश्व बिलियर्ड्स जीतने वाला प्रथम भारतीय कहेगा तो विल्सन जॉन्स है। विश्व बिलियर्ड जीतने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो विल्सन जॉन्स हैं। अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कहेगा तो एन लम्सडेन थी, जो कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकसठ में इसे दिया गया था हॉकी के क्षेत्र में। आगे देख लेंगे, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय क्रिकेटर कहेगा तो सलीम दुरानी हो जाएंगे। डेड हिट शब्द का संबंध घुड़दौड़ खेल से संबंधित है। चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन है? लोकेश थानी। चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक हो जाएंगे लोकेश थानी। मैसूर एक्सप्रेस क्रिकेट खिलाड़ी किसे कहते थे? तो मैसूर एक्सप्रेस क्रिकेट खिलाड़ी श्रीनाथ को कहा जाता है। बंकर शब्द किस खेल से संबंधित है? पोलो से। और पोलो में एक तर, एक तरफ में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? चार। वाटर पोलो में कहेगा तो सात। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा, औरंगजेब ने दक्षिण में बीजापुर एवं गोलकुंडा राज्यों पर विजय किया था। भारत में मुगल सत्ता की स्थापना पानीपत की पहली लड़ाई के बाद हुई थी, जो कि बाबर किए थे। और पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में हुई, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। जहांगीर के दरबार में 1615 में आने वाला जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? तो ये थे sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe. और जहांगीर के दरबार में हॉकिंस कब आया था? तो 1609 में आया था। और उस हॉकिंस को जहांगीर ने खान की उपाधि दी थी। मुस्लिम लेखक राजपूत राजा धंग को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु कहा जाता है। मुस्लिम लेखक राजपूत राजा धंग को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु कहा जाता है। आगे देख लेंगे, औरंगजेब ने 1686 में बीजापुर की विजय की थी। उपनिषद का फारसी में अनुवाद मुगल सम्राट शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। जिम्नास्टिक खेल में प्रत्येक पक्ष में आठ खिलाड़ी होते हैं। एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज कहाँ स्थित है? तो Jodhpur Rajasthan. Air force flying college Jodhpur Rajasthan में स्थित है। आगे हो जाएगा, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान ये स्थित है महाराष्ट्र के नागपुर में। एयर इंडिया की प्रथम महिला पायलट हरप्रीत अहलुवालिया उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में बनी थी। यादव सम्राट की राजधानी कहाँ थी? देवगिरी थी। संस्थापक कहेगा तो भीलम पंचम हो जाएंगे। यादव सम्राटों की राजधानी देवगिरी थी, संस्थापक भीलम पंचम थे। दिल्ली का प्रथम सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी था, जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया। कागज का भारत में आगमन तेरहवीं सदी में हुआ। कागज का आगमन भारत में कब हुआ? तेरहवीं सदी में। लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहेगा तो फैजाबाद थी। लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? फैजाबाद। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ अलवर संतों द्वारा किया गया था। अलवर और नयनार जो संत थे ये दक्षिण भारत के थे। अलवर संतों की संख्या कितनी थी? तो बारह थी। और ये किसके उपासक थे? विष्णु के। और नयनार संतों की, नयनार जो संत थे इनकी संख्या थी तिरसठ। और ये किसके उपासक थे? तो ये उपासक थे शिव के। अलवार संत इनकी संख्या बासठ हो जाएगा और ये उपासक थे विष्णु के। नयनार संत की संख्या तिरसठ थी और ये शिव के उपासक थे। प्रथम भक्ति आंदोलन का आयोजन रामानुजाचार्य ने किया था। बाबर ने प्रथम बार पश्चिम में सिंध से होकर भारत में प्रवेश किया था। आगे देखेंगे, संविधान के अनुसार राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार अनिश्चित समय तक लागू रह सकती है। भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल उन्नीस सौ बासठ में घोषित किया गया था, जब चीन ने भारत पर आक्रमण किया था।
सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा समवर्ती सूची में शामिल है। सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा किस सूची में शामिल है? समवर्ती सूची में। समवर्ती सूची ये लिया गया ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, वर्तमान में इसमें बावन गो विषय है। गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक कहेगा तो नागभट्ट प्रथम थे। गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक नागभट्ट प्रथम थे। आगे देख लेंगे, मंदिर निर्माण कला के विमान शैली का प्रचलन चोल वंश के शासनकाल में हुआ था। मंदिर निर्माण कला के विमान शैली का प्रचलन कहेगा तो चोल वंश के शासनकाल में हुआ था। इस्लाम का प्रादुर्भाव ये सातवीं शताब्दी में हुआ, यानी कि इस्लाम का गठन सातवीं शताब्दी में हुआ था। चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण इल्तुतमिश के शासनकाल में किया था। द लीडर्स पुस्तक के लेखक कहेगा तो रिचर्ड निक्सन हो जाएंगे। द लीडर्स पुस्तक के लेखक रिचर्ड निक्सन हो जाएंगे। बेल्जियम के वाटरलू स्थान पर 18 जून 1815 को ड्यूक ने नेपोलियन को हराया था। बेल्जियम के वाटरलू के स्थान पर 18 जून 1815 को ड्यूक ने नेपोलियन को हराया था। आगे देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव पद पर रहे डॉग हैमरशोल्ड की मृत्यु हवाई दुर्घटना में 1961 में हुआ था। बैंक नोट जारी करने वाला प्रथम देश कहेगा तो स्वीडन हो जाएगा। त्रिभुवन हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? नेपाल के काठमांडू में। राष्ट्रगान को प्रारंभ करने वाला पहला देश हो जाएगा जापान। सिविल सेवा परीक्षा प्रारंभ करने वाला पहला देश हो जाएगा चीन। आगे देखेंगे, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम जो उपराष्ट्रपति थे ये जॉन एडम्स थे। अशोक ने अपने लघु शिलालेख मास्की जो कि आंध्र प्रदेश में है तथा गुर्जरा जो कि मध्य प्रदेश में है अपना नाम अशोक अंकित किया था। अशोक ने अपनी लघु शिलालेख मस्की आंध्र प्रदेश और गुर्जरा मध्य प्रदेश में अपना जो नाम है यह अशोक अंकित किया है। यानी कि अशोक के किस शिलालेख में नाम उसका अशोक मिलता है तो मस्की और गुर्जरा में। मुगलकालीन भारत में राज्य के आय का मुख्य स्रोत कहेगा तो भू राजस्व था। मुगलकालीन भारत में राज्य के आय का मुख्य स्रोत था भू राजस्व। विजयनगर के राजा कृष्णदेवराय ने गोलकुंडा का युद्ध कुलू कुतुब शाह के साथ लड़ा था। विजयनगर के राजा जो कृष्णदेवराय थे ये गोलकुंडा का युद्ध कुली कुतुब शाह के साथ लड़े थे। आगे देखेंगे, औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या था? तो दारुल इस्लामी। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ दारुल इस्लामी है। अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कहेगा तो रॉल्फ फिच था। अकबर के दरबार में पहला अंग्रेज कौन आया था? रॉल्फ फिच। अंडमान और निकोबार द्वीप पर कोलकाता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 133 संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 133 संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए हेबियस कॉर्पस रिट याचिका दायर किया जा सकता है। और सर्वोच्च न्यायालय जारी, सर्वोच्च न्यायालय जो है ये पांच प्रकार के रिट जारी करता है अनुच्छेद बत्तीस के तहत, और उच्च न्यायालय पांच प्रकार के रिट जारी करेगा अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत। ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति कहेगा तो ये थे फू दोरजी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कहेगा तो संयुक्त राज्य अमेरिका है। और इसका संविधान कब लागू हुआ था? सत्रह सौ सत्रह सौ नवासी में लागू हुआ था। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए व्यास सम्मान दिया जाता है। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए व्यास सम्मान दिया जाता है। इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्थापना, इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्थापना कब हुआ था? तो अठारह सौ सतासी में की गई थी। परमाणु खनिज विभाग कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में। पुस्तक मदर इंडिया के लेखक कौन है? तो कैथरीन मेयो। और केवल मदर पुस्तक के लेखक कहेगा तो ये हो जाएंगी गोरकी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में रौलेट कानून पारित हुआ था। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन कौन दिए थे? तो ये अरविंद घोष। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किए थे अरविंद घोष। सेलुलर जेल की दीवारों पर भारत का इतिहास लिखने वाला नेता कौन थे? तो वीर सावरकर। सेलुलर जेल के दीवारों पर भारत का इतिहास लिखने वाला नेता थे वीर सावरकर। गांधी जी की मृत्यु पर जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमारे जीवन से रोशनी चली गई है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा कराची 1943 के अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था। कराची अधिवेशन जो कि 1943 में हुआ था, इसमें मुस्लिम लीग ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया। तिरसठ दिनों के भूख हड़ताल के बाद जतिन दास की मृत्यु उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर सेंट्रल जेल में हुई थी। तिरसठ दिनों के भूख हड़ताल के बाद ये जतिन दास जो थे इनकी मृत्यु उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर सेंट्रल जेल में हुई थी। यहाँ जतिन होगा। भारतीय राष्ट्रीय सेना की स्थापना 1943 में हुई थी, कहाँ पे? तो सिंगापुर में। ब्रिटेन का मैग्ना कार्टा 1215 ईस्वी में लागू हुआ। वाटरलू ये कहाँ स्थित है? तो बेल्जियम में। इतिहास लिखने की कला सर्वप्रथम चाइनीज ने विकसित की थी। इतिहास लिखने की कला सर्वप्रथम किसने विकसित की? चाइनीज ने। आगे हो जाएगा अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक हित याचिका की संकल्पना की शुरुआत किसने किया था? तो अमेरिका में हुई थी। सार्वजनिक हित याचिका की संकल्पना की शुरुआत ये हुई थी अमेरिका में। पाकिस्तान और बांग्लादेश उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत के अंग थे।
उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव की यात्रा करने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो अजीत बजाज। और केवल कहेगा कि उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी। और दक्षिणी ध्रुव की खोज कहेगा तो एमंडसन ने किए थे। और उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव की यात्रा करने वाला प्रथम भारतीय कहेगा तो अजीत बजाज हो जाएंगे। पाकिस्तान और बांग्लादेश उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत के अंग थे। और पाकिस्तान से कहेगा कि बांग्लादेश कब अलग हुआ तो उन्नीस सौ इकहत्तर में। केंद्रीय कृषि विद्यालय की स्थापना करने वाला प्रथम राज्य कौन है? तो मणिपुर। केंद्रीय कृषि विद्यालय की स्थापना करने वाला प्रथम राज्य मणिपुर है। आगे हो जाएगा, प्रथम पूर्णतः गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? तो अटल बिहारी वाजपेयी। पूर्णतः कहेगा तो ये अटल बिहारी वाजपेयी थे। नियमों का पालन कराना कार्यपालिका का कार्य है। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या वृद्धि करने का अधिकार किसके पास है? तो संसद के पास। आगे हो जाएगा, भारतीय संविधान के भाग पाँच में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है। भारतीय संविधान के भाग पाँच में किसका उल्लेख है? तो संघीय न्यायपालिका का। केरल का उच्च न्यायालय एर्नाकुलम में स्थित है। कोयला की सर्वोत्तम जो किस्म है ये हो जाएगा एंथ्रासाइट। मुगलों की अदालती भाषा क्या था? मुगलों की अदालती भाषा फारसी था। चांदी का सिक्का ये हिंद यूनानियों ने शुरू किया था। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पे स्थित है? तो चंद्रमा पर। पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो अपसौर कहते हैं। और ये होता है चार जुलाई को। और कब न्यूनतम दूरी पर होता है? तीन जनवरी को, और इसे कहते हैं उपसौर। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा ध्रुव तारा ये लघु सप्तवर्षी तारामंडल का भाग है। खगोलविदों द्वारा सूर्य की आयु दस के पावर ग्यारह वर्ष आंकी गई है। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग सत्ताईस दिन आठ घंटा में लगाता है। चंद्रमा पृथ्वी के एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तो सत्ताईस दिन आठ घंटा में। भारत के संविधान सभा की जब इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को बैठक हुई थी, इसकी घंटी इसकी घटी हुई सदस्य संख्या कितनी थी? तो दो सौ निन्यानवे थी। भारत की संविधान सभा की जब इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को बैठक हुई थी तो इसकी घटी हुई सदस्य कितनी थी? तो दो सौ निन्यानवे थी। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा वर्ष 1946 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। अंतरिम सरकार की गठन हुआ था दो सितंबर 1946 को। भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? 9 दिसंबर 1946 को शुरू हुआ। ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? दादा भाई नौरोजी। और ये कब चुने गए थे? अठारह सौ बानवे में। कहेगा किस पार्टी के द्वारा? तो लिबरल पार्टी के द्वारा। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य नाम उत्तरदायी सरकार के नाम से जाना जाता है। जो संसदीय प्रणाली वाली सरकार है इसका अन्य नाम कहेगा तो उत्तरदायी सरकार के नाम से जाना जाता है। आगे हो जाएगा, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत कहेगा तो कच्चा तेल है। बैरोमीटर का पाठ्यांक धीरे धीरे ऊपर चढ़ने से दिन साफ रहने का संकेत होता है और धीरे धीरे नीचे आएगा तो बारिश आएगा और एक बाइक नीचे आएगा तो ये आंधी तूफान आता है। बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना 1770 ईस्वी में कलकत्ता में किया गया था। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कहेगी तो ये हो जाएंगी कमलजीत सिंधु। एशियाई खेलों में प्रथम स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय महिला कमलजीत सिंधु थी। और ओलंपिक खेल में पहली बार पदक जीतने वाली महिला हो जाएगी कर्णम मल्लेश्वरी, जो कि कांस्य पदक जीती थी। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला कहेगा तो डॉक्टर अमृता पटेल हैं। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला ये हो जाएंगी डॉक्टर अमृता पटेल। और विश्व में जो कृषि आंदोलन के नेता थे ये कौन थे? विश्व में हरित क्रांति के नेता जो थे और इसका नेता हो जाएंगे नॉर्मन बोरलॉग। भारत में कहेगा तो एम एस स्वामीनाथन होते हैं। आगे देखेंगे, भारत में पूर्ण साक्षर, भारत में पूर्ण साक्षर प्रथम जिला ये हो जाएगा एर्नाकुलम, जो कि केरल में है। भारत में पूर्ण साक्षर जिला प्रथम जो है और ये इसका नाम क्या है तो एर्नाकुलम, जो कि केरल में है। भारत का प्रथम विमान वाहक पोत कौन सा है तो I N S Vikrant है। भारत का प्रथम विमान वाहक पोत हो जाएगा I N S Vikrant. Mother पुस्तक के लेखक हो जाएंगी मैकिसन गोरकी और मदर इंडिया पुस्तक के लेखक कहेगा तो कैथरीन मेहो। राष्ट्रीय डेयरी बोर्ड की स्थापना 1970 ईस्वी में हुई थी। चावल को पॉलिश करने से विटामिन बी वन, जिसका नाम होता है रासायनिक नाम थायमिन, ये नष्ट हो जाता है। चावल को पॉलिश करने से कौन सी विटामिन नष्ट होती है तो विटामिन बी वन, जिसका रासायनिक नाम है थायमिन। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कहेगा कौन थे तो गुरु रामदास, और शिवाजी के राजनीतिक गुरु कहेगा तो बाबा कोंडदेव थे। रैयतवाड़ी प्रथा टॉमस मुनरो ने प्रारंभ की थी। मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक कहेगा कौन थे तो बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है, यानी मराठा राज्य के दूसरा संस्थापक बालाजी विश्वनाथ थे। आगे देखेंगे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश सेवानिवृत्त होने के पश्चात किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश सेवानिवृत्त होने के पश्चात किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा, संविधान सभा के समक्ष जवाहरलाल नेहरू ने उद्देशिका प्रस्तावित कब किया था? तो ये किए थे तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। कह रहा है कि संविधान सभा के समक्ष जवाहरलाल नेहरू ने उद्देशिका प्रस्तावित किया था। डेट पूछेगा तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किए थे और संविधान सभा ने उद्देशिका प्रस्ताव को अपनाया था बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू उद्देशिका प्रस्ताव पेश किए तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को और संविधान सभा द्वारा उद्देशिका प्रस्तावित अपनाया गया था बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची प्रथम संशोधन के तहत उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई थी।
अमेरिका के राष्ट्रपति अधिकतम दो बार राष्ट्रपति बन सकता है। वित्त आयोग के स्थापना कौन करते हैं? तो ये राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत, और पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और प्रथम अध्यक्ष कहेगा तो केसी नियोगी थे। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। संसद सदस्यों के देय वेतन और भत्तों का निर्णय कौन करता है? तो ये संसद द्वारा किया जाता है। भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने एकमात्र डाकघर संशोधन विधेयक मामले में अपनी वीटो की शक्ति का प्रयोग किया था। भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने एकमात्र डाकघर संशोधन विधेयक मामलों में अपनी वीटो की शक्ति का प्रयोग किया था। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कहेगा तो लद्दाख जम्मू कश्मीर का है। आगे देखेंगे, सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची का वर्णन है, यानी कि तीनों सूची का वर्णन सातवीं अनुसूची में है। संघ सूची में वर्तमान में सौ विषय है और राज्य सूची में वर्तमान में इकसठ है, समवर्ती सूची में वर्तमान में कहेगा तो बावन हो जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष करता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का होता है और लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। जब पृथ्वी सूर्य की अधिक पास होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उपसौर कहते हैं, और ये तीन जनवरी को होता है। आगे देखेंगे, कोंकण रेलवे ये पश्चिमी घाट श्रेणी से गुजरती है। मॉन्ट्रियल जो प्रोटोकॉल था ये ओजोन अवक्षय से संबंधित है, यानी कि ओजोन का जो अवक्षय हो रहा है इसे रोकने के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। कहाँ पे? तो कनाडा में। भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो कानपुर में। भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादन करने वाला राज्य हो जाएगा कर्नाटक। रेशम उत्पादन में अग्रणी राज्य हो जाएगा कर्नाटक और जूट उत्पादन में अग्रणी राज्य हो जाएगा पश्चिम बंगाल। आगे देखेंगे, भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर जो कॉफ़ी की किस्म है यह है अरेबिका। काली मिट्टी सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? तो महाराष्ट्र राज्य में, और इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टान से होती है। इसका अन्य नाम होता है रेगुर मिट्टी। Obra thermal power station, Obra जो है ये थर्मल पावर स्टेशन के लिए प्रसिद्ध है। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? तो गुजरात राज्य में। बाघ राज्य के रूप में मध्य प्रदेश को जाना जाता है। बाघ राज्य किसे कहते हैं? तो ये मध्य प्रदेश को कहते हैं। अकबर के समय मुगलों के प्रधानमंत्री को वकील या वजीर कहा जाता था। अकबर के समय में बनने वाली पहली इमारत क्या था? तो हुमायूं का मकबरा था। और कहाँ पे स्थित है हुमायूं के मकबरा? तो दिल्ली। जहांगीर की रुचि स्थापत्य कला की अपेक्षा चित्रकला में अधिक थी। संघ लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। आगे देख लेंगे, राज्यों में राज राज्यों में राजस्थान ने सबसे पहले त्रिस्तरीय पंचायती राज्य प्रणाली को अपनाया था। कब यहाँ लागू हुआ था? तो भारत में पहली बार पंचायती राज्य लागू हुआ दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में और ये राजस्थान के नागौर जिला में पहली बार लागू हुआ था और इसका उद्घाटन किए थे जवाहरलाल नेहरू। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट खेलने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो एस रंजीत सिंह। विश्व में पुस्तक मुद्रित करने वाला प्रथम देश हो जाएगा चीन। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी और ये पहली बार बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लागू किए थे सत्रह सौ तिरानवे में। रुद्र सागर झील कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। भारत की संचित निधि से धन निर्गमन पर संसद का नियंत्रण होता है और भारत के संचित निधि का उल्लेख अनुच्छेद दो सौ छाछठ के फर्स्ट में है। आगे देखेंगे, शिवाजी के आध्यात्मिक या धार्मिक गुरु कहेगा तो गुरु रामदास हो जाएंगे और राजनीतिक कहेगा तो बाबा कोंडदेव थे। सौ साल का युद्ध इंग्लैंड और फ्रांस के बीच तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में लड़ा गया। शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक कहेगा कौन थे? तो स्वामी दयानंद सरस्वती थे। जतीन दास को बाघा जतीन के नाम से जाना जाता है। किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का जो अधिकार है ये राष्ट्रपति के पास है। आगे देख लेंगे, कह रहा है कि किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का अधिकार किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास। पंचायती राज्य की दो स्तरीय समिति का गठन अशोक मेहता समिति द्वारा किया गया था और त्रिस्तरीय सुझाव कौन दिए थे? तो बलवंत राय मेहता समिति। पंचायत चुनाव कराने का निर्णय ये राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है। सिक्किम को उन्नीस सौ पचहत्तर में ये राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था और ये छत्तीसवां संविधान संशोधन द्वारा। और ये कौन सी क्रम से राज्य बना? तो बाईसवां। छत्तीसवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम का पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था और ये भारत के बाईसवां राज्य बना। आगे देखेंगे, गोवा राज्य का निर्माण छप्पनवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तीस को हुई थी। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा जाता है। राज्य की विधान परिषद के एक बटे तीन सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं। सरकारिया कमीशन का गठन केंद्र और राज्यों के संबंध के परीक्षण हेतु किया गया था। कब? तो उन्नीस सौ तिरासी में। और इन्होंने अपनी रिपोर्ट कब पेश की थी? तो उन्नीस सौ सतासी में। सरकारिया आयोग के गठन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था और ये रिपोर्ट पेश की थी उन्नीस सौ सतासी में। आगे हो जाएगा, शिक्षा ये समवर्ती सूची का विषय है। विद्यमान कानूनों के अनुसार निर्वाचन आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो तीन सदस्य होते हैं, अध्यक्ष सहित। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध कहेगा तो निर्वाचन संबंधी सुधार से था। बगीचों के निर्माण की शुरुआत ये बाबर ने किया था। पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में शेरशाह ने कालिंजर पर अपना अंतिम आक्रमण किया।
मालप्रभा परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में। वेमनाद झील कहाँ स्थित है? तो केरल में। गंगा नदी के दो प्रमुख स्रोत कहेगा तो भागीरथी और अलकनंदा है, और ये कहाँ पे मिलती है? तो देवप्रयाग में। सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहेगा तो मानसरोवर झील हो जाएगा। कोयना नदी कहाँ पे स्थित है? तो महाराष्ट्र में। वरुणा परियोजना ये क्लाउड सीडिंग से संबंधित है। वरुणा परियोजना क्लाउड सीडिंग से संबंधित है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा लूनी नदी कच्छ के रण में गिरती है। लूनी नदी कहाँ पे गिरती है? तो कच्छ के रण में। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय जो है ये चंबल नदी पर अवस्थित है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर ये जलाशय जो है चंबल नदी पर अवस्थित है। तिरुचिरापल्ली शहर कावेरी नदी के तट पर स्थित है। नर्मदा और ताप्ती नदियों द्वारा विंध्य पर्वत घिरा हुआ है। आगे देखेंगे स्टील सिटी राउरकेला ये ब्राह्मणी नदी के किनारे अवस्थित है। राउरकेला स्टील सिटी कहाँ पे स्थित है? तो उड़ीसा में ब्राह्मणी नदी के किनारे। रुद्र सागर झील जो राष्ट्रीय पार्क के रूप में घोषित किया गया है ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। मुहम्मद कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद नगर की स्थापना की एवं वहाँ पर प्रसिद्ध चार मीनार का निर्माण करवाया था। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा यूरोपीय पद्धति द्वारा यूरोपीय पद्धति पर आधारित भारत का प्रथम जो विदेशी पूंजी के सहयोग से स्थापित बैंक था ये था बैंक ऑफ हिंदुस्तान, जिसका गठन 1770 में हुआ था। कबीर सिकंदर लोदी के समकालीन थे। भक्त कवियों में चैतन्य एकमात्र ऐसे कवि थे जिन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध नहीं किया था। सूरदास अकबर एवं जहांगीर के समकालीन थे। सूरदास अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। आगे देखेंगे पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तोपों का सजाने में उस्मान विधि क्या प्रयोग किया था? पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तोपों को सजाने में उस्मान विधि का प्रयोग किया था। और पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। 1891 में भारत की कुल जनसंख्या 23.6 करोड़ थी। अन्नपूर्णा योजना का शुभारंभ 2000 ईस्वी में किया गया था। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे तक भारत में गरीबी आकलन राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन के द्वारा किया जाता था। उन्नीस सौ तिरानवे तक भारत में गरीबी आकलन किसके द्वारा किया जाता था? राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन के द्वारा, और इसका शॉर्ट नाम है NSSO।
और इसका गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचास में हुआ था। जब सूर्य तथा चंद्रमा एक सीधी रेखा में होती है तब क्या होता है? तो बृहद ज्वार आता है। पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? घूर्णन कहलाता है। पृथ्वी और सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी कब होता है? तो इसे कहते हैं अपसौर, और ये होता है चार जुलाई को। पृथ्वी और सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी को अपसौर कहते हैं और ये होता है चार जुलाई को। आगे देखेंगे, अलाउद्दीन खिलजी वह प्रथम सुल्तान था जिसने धर्म को राजनीतिक से अलग रखा। अलाउद्दीन खिलजी वह प्रथम सुल्तान था जिसने धर्म को राजनीतिक से अलग रखा। दिल्ली सल्तनत का पहला अफगान शासक कहेगा तो बहलोल लोदी हो जाएगा। और दिल्ली सल्तनत पर सर्वाधिक शासन करने वाला कहेगा शासक कौन था? तो ये था बहलोल लोदी। और वंश कहेगा तो ये था तुगलक वंश। सिकंदर लोदी के मकबरे का निर्माण इब्राहिम लोदी ने करवाया था। तेनालीराम कृष्णदेवराय के दरबार में था। तेनालीराम जो था ये कृष्णदेवराय के दरबार में था। बीजापुर के गोल गुम्बद का निर्माण मोहम्मद आदिल शाह ने करवाया था। आगे देखेंगे, दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश कितना होता है? तो नब्बे डिग्री होता है। ताजमहल का मुख्य वास्तुकार कहेगा तो उस्ताद अहमद लाहौरी था। एवं प्रधान जो मिस्त्री था जो बनाया था ये था उस्ताद ईसा खां। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। और ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें। कुछ सुझाव एवं सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं। Subah study. Thank you.